Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम Feminism के बारे में पढ़ेंगे। Feminism एक मजेदार आइडियोलॉजी, इस आइडियोलॉजी को भी समझना क्योंकि बहुत सारे इश्यूज जो हैं आज सोसाइटी में वो आपको Feminism आइडियोलॉजी समझने के बाद में क्लियर हो जाएंगे। अभी तक आपने जो तीन आइडियोलॉजीज पढ़ी है, मार्क्सिज्म, लिबरलिज्म और सोशलिज्म, तो ये कहीं ना कहीं आपने इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज के ऊपर पढ़ी थी, मानते हो इस चीज को? अब जो आप आइडियोलॉजी पढ़ोगे ना Feminism, तो वो इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज को कम दर्शाते हुए सोशल इनइक्वालिटीज को ज्यादा दर्शाती है। मतलब इसको सोशल डायमेंशन से समझने की कोशिश करना, ठीक है। अब वो सोशल इनइक्वालिटीज के चलते ही इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज भी आती है मेन और विमेन के बीच में। तो बेसिकली Feminism जो है तो वो जेंडर के ऊपर क्या करती है, डील करती है। Feminism एक ऐसी आइडियोलॉजी है जो जेंडर को एक्सप्लेन करती है, ठीक है। अब जेंडर भी क्या है उसकी भी आपको एक क्लैरिटी मिलेगी यहां पे, मजेदार हिस्सा होने वाला है ये, ठीक है। तो ये वाली आइडियोलॉजी जो है इसे अच्छे से समझना, ये जानना समझना बहुत ज्यादा जरूरी। क्यों? क्योंकि Feminism की अधिकतर आ, कह सकते हैं कि इंटरप्रिटेशन जो है या फिर आइडियोलॉजी जो है, जैसे मैंने आपको सोशलिज्म में भी बताया था कि सोशलिज्म का एक जैसे कोर अगर हम समझे तो क्या है कि रिसोर्सेज जो है वो इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड रहना चाहिए जस्टिफाइड वे में, और गवर्नमेंट जो है तो एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। फिर उसके अलग अलग वर्जन आए सोशलिज्म के भी, तो वैसे ही Feminism के भी बहुत सारे अलग अलग वर्जन है, ठीक है। तो Feminism में भी एक तरह से जैसे देखा जाए तो एक रेडिकल Feminism पे बात आ जाती है, जहां पे यह बात की जाती है कि मेन और विमेन इक्वल नहीं, मेन इंफीरियर होना चाहिए, विमेन सुपीरियर होना चाहिए। तो ये तो एक तरह से वही पेट्रियार्की का अपोजिट हो गया, मैट्रियार्की कह दो इसे आप, ठीक है। तो वो भी एक वर्जन होता है। अभी मैं आपको इतने डायमेंशंस इसलिए दिखा देता हूं क्योंकि आप 11th में आ गए हो, आगे जाके आपको इन सारी चीजों को और पढ़ना है अलग अलग डायमेंशन से। लेकिन ऑब्जेक्टिव क्या है कि class 11th में आपको एक बेसिक आइडिया रहे Feminism के बारे में, वो मैं अभी समझा देता हूं, ठीक है। तो Feminism का बेसिक आइडिया मैं आपको समझाऊंगा, इसे अच्छे से पढ़ना, समझना, चीजों को कनेक्ट करना, फाइन। चलो तो देखो क्या है, Feminism is a political doctrine of equal rights for women and men. ये चीज ध्यान रखो, इक्वल राइट्स की बात की जाती है, ये बात नहीं की जाती कि विमेन को ज्यादा राइट दिए जाए, ठीक है। तो Feminism क्या है? Feminism is a political doctrine of equal rights for women and men. Simple सी चीज है, मेन और विमेन को समान अधिकार मिले। अभी क्या हो रहा है, इनइक्वालिटी कहां एग्जिस्ट करती है कि मेन को ज्यादा राइट है, विमेन को कम है, तो ये तो इनइक्वालिटी है, ठीक है, फॉर श्योर इनइक्वालिटी है। तो इसके अगेंस्ट में आवाज उठा के क्या करना है कि इक्वल राइट्स मिले। तो फेमिनिस्ट जो होते हैं वो इस चीज की बात करते हैं। फेमिनिस्ट कौन होता है सर? तो the one who believe in this idea is known as feminist. अब वो चाहे मैन भी हो सकता है, विमेन भी हो सकता है, ठीक है। अब मैं एज एन इंडिविजुअल इस चीज में विश्वास रखता हूं कि जितने अधिकार एक महिला के होते हैं उतने भी पुरुष के भी होना चाहिए। समाज जो है वो पुरुष प्रधान नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो मतलब मैं एक मेल और फीमेल में equality की बात करता हूं, मैं ये नहीं बोलता हूं कि सोसाइटी पेट्रियार्कल हो जहां पे मेल डोमिनेशन हो, ठीक है। तो वो क्या है, अब मैं विमेन के राइट की अगर बात कर रहा हूं तो मैं भी फेमिनिस्ट कहलाऊंगा। आगे समझे? तो फेमिनिस्ट कौन होता है? हर वो इंसान जो इस आइडिया में बिलीव रखता है, चाहे वो मेन हो चाहे वो विमेन हो। ऐसा नहीं है कि विमेन के राइट्स की बात हमेशा विमेन ही करेगी, मेन भी करते हैं, ठीक है। तो ये फेमिनिस्ट की डेफिनेशन हो गई। आया समझ में फेमिनिस्ट क्या हो गया? अब इसके और डायमेंशन देखो। तो सवाल ये आता है कि इनइक्वालिटीज क्यों है, तो कैसी है? तो many of the many of the inequalities we see in society between men and women are neither natural nor necessary. खत्म करो स्टेटमेंट को यहाँ पे, ठीक है। तो जो हम इनइक्वालिटीज देखते हैं ना, कैसे इनइक्वालिटीज देखते हो मेन और वुमेन के बीच में? हमें बोलते हैं कि लड़की जो है वो कमजोर है, ठीक है, ऐसा बोलते हैं। ये इनइक्वालिटी तो हो गई, आप लड़के को मजबूत बता रहे हो, लड़की को कमजोर बता रहे हो। तो ये जो इनइक्वालिटीज आप देखते हो, ठीक है, तो many inequalities that we see in society between men and women are neither natural nor necessary. तो आप हर चीज को ऐसे नेचुरल नहीं बोल सकते कि वो लड़की है उससे वो काम नहीं हो पाएगा। आप बोल दोगे कि क्यों नहीं हो पाएगा। कभी कोई ऐसा बोले ना तो एक मिनट के लिए, मतलब एक एक्सपेरिमेंट, एक सोशल एक्सपेरिमेंट बताता हूं मैं आपको, समझो। कभी कोई ऐसा बोले ना कि वो लड़की है उससे वो काम नहीं हो पाएगा, तो आप पूछना क्यों नहीं हो पाएगा, तो बोलेंगे अरे वो लड़की है। फिर आप ऐसा पूछना तो क्या, तो वो बोलेंगे अरे वो लड़की है। मतलब कोई तर्क नहीं है उसके पीछे। अगर वो लड़की है तो उससे काम इसलिए नहीं हो पा रहा है क्योंकि आपने उसको बचपन से उस पिंजरे में बांध दिया कि तुम लड़की हो, तुमसे नहीं हो पाएगा, ठीक है। जैसे हम बात करते हैं कि चलो स्पोर्ट्स की बात करते हैं, फॉर एग्जांपल देखो एक्सेप्शंस आर ऑलवेज there, बहुत सारे मेडल तो हमारी लड़कियां ही जीत के लाई थी एक समय पे, ठीक है, लड़कों से कुछ नहीं मिला था। तो मैं आपको फॉर एग्जांपल बता रहा हूं, जैसे हम स्पोर्ट्स की बात करते हैं, यूजुअली क्या होता है गेम्स पीरियड में, तो लड़कियों का एक मेजर ग्रुप जो रहता है बैठ के चिट चैट करता है, लड़के क्या है वॉलीबॉल खेल रहे हैं, फुटबॉल खेल रहे हैं, क्रिकेट खेल रहे हैं, बास्केटबॉल खेल रहे हैं, जो भी खेल रहे हैं, गेम्स पीरियड में होता है आपकी क्लास में। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि लड़कियों को बचपन से वो स्ट्रक्चर उस पिंजरे में डाल दिया जाता है कि तुम लड़कियां हैं, ठीक है, तो लड़कियों को क्या करना होगा, घर में रहना होगा, स्पोर्ट्स स्पोर्ट्स उनके लिए नहीं बने, ऐसी एक मानसिकता बना दी जाती है। फिर बता रहा हूं एक्सेप्शंस आर ऑलवेज there, ठीक है, हर लड़की को ऐसे नहीं पिंजरे में रखा जाता है, लेकिन लड़कियां भी मेंटली मान के चलते कि sports is not their cup of tea, majority of the girls believe in that, ठीक है। तो ये क्या हो गया कि ये जो इस तरह की इनइक्वालिटीज आ जाती है, फिर हम बोलते हैं कि sports is for boys and chit chat is for girls, तो वो जो इनइक्वालिटी आ गई है ना वो नेचुरल नहीं है और ना कि वो नेसेसरी कि ऐसा होना चाहिए कि लड़कियां स्पोर्ट्स ना खेलें और लड़के ही स्पोर्ट्स खेलें, ठीक है। तो जब नेचुरल नहीं है, नेसेसरी नहीं है, तो क्या होता है कि it can be altered by and it can be altered so that both women and man can lead free and equal lives, ठीक है। अब आप बोलोगे सर कुछ इनइक्वालिटीज तो नेचुरली होती है, जैसे बात की जाए सेक्स की, ठीक है, तो मेल का सेक्स और फीमेल सेक्स डिफरेंस है, वो तो नेचुरल है। तो यहां पे वही बताया गया कि ये इनइक्वालिटीज जो है कि आप बोल रहे हो कि सेक्स के बेसिस पे डिफरेंसेस हैं, इनइक्वालिटीज हैं, तो वो तो अल्टर भी किया जा सकता है। यही चीज मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बताई थी जब हम equality पढ़ रहे थे। तो जिन इनइक्वालिटीज को आप नेचुरल बोल के, कुछ इनइक्वालिटीज नेचुरल होती, कुछ सोशली प्रोड्यूस्ड होती, तो जिन्हें आप नेचुरल बोल के क्या करते थे, अनड्यू एडवांटेज ले लेते थे कि नेचुरल इनइक्वालिटीज हैं, तो साइंस के डेवलप हो जाने से वो इनइक्वालिटीज भी खत्म हो गई है। तो एक फेमिनिस्ट जो है ना वो यही आर्ग्यूमेंट देते हैं कि कोई भी इनइक्वालिटी नेचुरली नहीं है आज, ठीक है। अगर आप बात करते हो कि सेक्स के बेसिस पे इनइक्वालिटी एग्जिस्ट करती है तो वो तो अल्टर भी की जा सकती है, ठीक है, वो तो अल्टर भी की जा सकती है, ताकि ताकि क्या हो कि हर इंडिविजुअल, चाहे वो मेल हो फीमेल हो, can lead free and equal lives.
अब the same applies for the male also, ठीक है। तो इस सेंस में क्या है, इस सेंस में आपको कहानी को रिलेट करना है अभी कि Feminism क्या है और Feminism के आ, मतलब Feminism के जो प्रोपाउंडर्स होते हैं या फिर कह सकते हैं जो Feminism के फ्लैग बियरर्स होते हैं, जो सपोर्ट करते हैं उस आइडिया को, उन्हें फेमिनिस्ट कहा जाता है। और जो इनइक्वालिटीज है तो इनइक्वालिटीज क्या है, बेतुकी है। क्यों? क्योंकि कुछ भी नेचुरल और नेसेसरी नहीं होता, हो सक, होता है। आज के समय में उसे अल्टर भी किया जा सकता है ताकि हर इंडिविजुअल अपनी फ्रीडम, अपने आइडियाज को जी सके, ठीक है, ये होता है। तो but from where does this inequality originate? लेकिन सवाल ये आता है कि इनइक्वालिटी तो है, ये हम थ्योरी में पढ़ रहे हैं कि इनइक्वालिटीज नहीं होना चाहिए, लेकिन इनइक्वालिटीज तो है, एग्जिस्ट करती है ना, कि सोसाइटी मान के बैठी कि लड़कियाँ स्पोर्ट्स नहीं खेलेंगी लड़के खेलेंगे, तो वो इनइक्वालिटीज आई कहाँ से, ठीक है। But from where does this inequality originated? ये तो थ्योरी पे आप पढ़ रहे हो कि इनइक्वालिटीज नहीं होना चाहिए, लेकिन है जो इनइक्वालिटीज वो कहाँ से आई, आसमान से गिरी? तो रिजल्ट ऑफ पैट्रियार्की। तो आज जो इनइक्वालिटीज एग्जिस्ट करती है वो those inequalities are result of patriarchy. जैसे एक और इनइक्वालिटी मैं बताता हूं क्या, एक और इनइक्वालिटी क्या है कि घर एक है तो हम क्या सोच के चलते हैं कि घर चलाने का काम किसका होता है, मेल का, ठीक है। हम ऐसे देखते हैं क्या कि फैमिली में मेल होगा तो ही घर परिवार चल पाएगा, सारी चीजें। अब ये क्या हो गया, ये इस तरह की इनइक्वालिटी जो है नेचुरल भी नहीं है, जरूरी नहीं कि ऐसी होना चाहिए। क्यों लड़कियाँ घर नहीं चला सकती क्या? चला सकती है। जहां पे मान लो कि किसी फैमिली में मेल नहीं है, कोई डेथ हो गई है या फिर कुछ भी मान लो तो डिवोर्स हो गया है, तो अब वहां पे फीमेल भी तो चला रही है फैमिली, वो भी बच्चों को पालती है, बड़ा करती है, पढ़ाती है, सक्षम बनाती है उन्हें, ठीक है। लेकिन हम क्या मान के चलते हैं कि विमेन नहीं कर पाएगी, ये सोच बता रहा हूं मैं एक सोसाइटी की, वो क्यों आई है और पता है, तो that thinking is the result of patriarchy. सवाल पैट्रियार्की क्या है सर? तो देखो पैट्रियार्की क्या होता है, पैट्रियार्की मतलब उस तरीके से सोचना जहाँ पे आप सोशल, इकोनॉमिक और कल्चरल सिस्टम बनाते हो, ठीक है। एक ऐसा सिस्टम बनाना जहाँ पे where you are where you are valuing men more than women, ठीक है। तो patriarchy is a social, economic and cultural system that values men more than women and gives men power over women. आया समझ में? तो एक ऐसा सिस्टम कंस्ट्रक्ट कर लेना जहाँ पे आप मेन को ज्यादा वैल्यू दे रहे हो, ठीक है, आप मेन को क्या पावर दे रहे हो ओवर विमेन, ठीक है। तो वो पेट्रियार्की होता है, पुरुष प्रधान समाज जो होता है, जहाँ पे क्या होता है, पेट्रियार्की डोमिनेट करती है, लोग मेल सेंट्रिक सोसाइटी बना देते हैं। जरूरी नहीं है, वही बता रहा हूं, नॉट नेसेसरी, ठीक है। ये जो इनइक्वालिटीज होती है वो नेचुरल और नेसेसरी नहीं होती है, लेकिन वो जो कंस्ट्रक्ट की जाती है, वो कंस्ट्रक्ट भी क्यों की जाती है, क्योंकि आ, कह सकते हैं आपने, आपको मैंने स्टार्टिंग में ही बताया था क्या कि डिजायर फॉर पावर, सोसाइटी में जो मेल वाला सेक्शन था उन्होंने सोचा कि पावर हमारे पास होना चाहिए, तो उन्होंने नेचुरल इनइक्वालिटीज का हवाला देते हुए शुरुआत से ही क्या करने की कोशिश की, हमेशा अपना डोमिनेशन बनाए रखने की, ठीक है। अब जैसे आप देखोगे बहुत जो ट्राइबल कम्युनिटीज होती है, जैसे आपने आ, सुना होगा तो अमेजोनियन ट्राइब्स जो होते हैं, तो वहाँ पे क्या है, अमेजोनियन ट्राइब्स जो है ना, तो उस अब क्योंकि ट्राइब्स वो मेन सोसाइटी से अलग है, उनका कल्चर जीरो लेवल से उन्होंने खुद कंस्ट्रक्ट किया। तो वहां पे ऐसा है कि विमेन जो रहती है वो डोमिनेट करती है, विमेन, विमेन जो है तो वो क्या है, वॉरियर की तरह होती है, ठीक है। तो ये क्यों हुआ? क्योंकि वो जो सोसाइटी ने सिस्टम बना दिया था उससे अछूत रह गए, उससे इन्फ्लुएंस नहीं हुए, तो उस कारण उनका सिस्टम अलग है, ठीक। तो पूरा खेल क्या रहता है, सोसाइटल कंस्ट्रक्ट का रहता है। सोसाइटी में मेल्स ने मौका पा लिया, डोमिनेशन स्टैब्लिश कर दी, यही मौका अगर फीमेल पहले पा जाती तो वो डोमिनेशन स्टैब्लिश कर सकती थी, जैसे कुछ कुछ जानवरों में होता है, एनिमल्स में होता है, ठीक है। तो वही पूरी कहानी रहती है यहाँ पे कि क्या होता है, फेमिनिस्ट, एक जो फेमिनिस्ट होता है तो वही आइडियोलॉजी देता है कि कोई भी इनइक्वालिटीज नेचुरली या नेसेसरी नहीं होती है, वो तो पेट्रियार्कल नेचर जो रहा सोसाइटी का तो उसके चलते स्टैब्लिश हो गई है और वो सिस्टम अब चलते जा रहा है, ठीक है। तो based on the assumption that men and women are different by nature, तो ये जो पेट्रियार्की स्टैब्लिश की जाती है तो वो नेचर का हवाला दे देते हैं। जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि बाय नेचर ये जरूर होता है कि मेन ज्यादा मस्कुलिन होते हैं, विमेन उतनी मस्कुलिन नहीं होती है, ठीक है। शरीर से जैसे देखोगे तो मेन की हाइट भी बढ़ती है, मसल्स भी बढ़ती है, सारी चीजें, विमेन की उतनी नहीं बढ़ती है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि फिजिकल कैपेबिलिटीज जो है तो डिफरेंस आ रहा है उसमें, इसका मतलब ये कि आप मेंटली भी, सोशली भी, पॉलिटिकली भी, इकोनॉमिकली भी, हर स्फीयर में डोमिनेट कर जाओ, ठीक है। यही आर्ग्यूमेंट जो होता है Feminism का कोर होता है, ठीक, कि बाय नेचर का जो आप हवाला देते हो आज तो वो अल्टरेबल भी है, ठीक है। और दूसरी चीज क्या है कि सिर्फ बॉडीली फीचर्स पे फिर आप देखो ना कि स्ट्रेंथ जो है वो मैन और वुमेन में वेरी करती है, वो नेचुरल लिमिटेशन होती है। लेकिन उसके अलावा आप मेंटली भी, इकोनॉमिकली भी, पॉलिटिकली भी, सोशली भी, सब मा-, मामलों में जरूरी नहीं कि मे-, मेल जो होंगे वो आगे होंगे फीमेल से। आ गए समझ में? ये पूरी कहानी रहती है। तो जो अधिकतर फेमिनिस्ट होते हैं ना, तो वो इस तरह का जो आर्ग्यूमेंट है कि पेट्रियार्की जो है, पेट्रियार्की को किस बेसिस पे क्वेश्चन करते पता है, वो क्या आर्ग्यूमेंट देते हैं, वो डिफरेंशिएट करते हैं, वो डिफरेंसेस बताते हैं सेक्स और जेंडर के बेसिस में। ये टेंथ क्लास में भी पढ़ा है आपने, आप कनेक्ट करना। तो वो बोलते हैं कि सेक्स और जेंडर दो अलग-अलग चीजें हैं, और लोग क्या करते हैं, सेक्स के और जेंडर को एक साथ जोड़ देते हैं। जो पेट्रियार्कल सोसाइटी होती है वो ऐसा ही करती है। कैसे? जैसे सेक्स क्या होता है, बायोलॉजिकल डिफरेंस होता है, biological difference between male and female, मतलब जो सेक्सुअल ऑर्गन्स रहेंगे मेल के और फीमेल के, दोनों में डिफरेंस है और वो उनका बायोलॉजिकल डिफरेंस है, ठीक है। तो ये सेक्स होता है। और जेंडर क्या होता है पता है? Gender, gender is a social construct which determines the different role that men and women plays in society. अब क्या होता है कि दो लिविंग बीइंग से उनके बीच में सेक्सुअल डिफरेंस है, ठीक है, तो मेल और फीमेल में बायसेक्स डिफरेंस आया। अब उसके चलते क्या होता है कि लोग जब क्या कर देते हैं, सोसाइटल डिफरेंसेस क्रिएट कर देते हैं। ये बाय बर्थ आया है, लेकिन यहां पे आप क्रिएट कर रहे हो। क्या क्रिएट कर रहे हो देखो मैं समझाता हूं अच्छे से। तो social construct which determines the different role that men and women plays in society. जैसे अब क्या होता है कि आप, जैसे आप मैंने बोला कि लड़की है, तो अब लड़की है सुनते से आपको क्या समझ में आएगा, बड़े बाल, ठीक है। देखो मैं आपको बता रहा हूं किस तरह से हम जेंडर बनाते हैं। सेक्स तो ये कह लो कि भगवान के यहां से बन के आया है, लेकिन जेंडर हम बनाते हैं यहाँ पे, ठीक है। मैंने बोला लड़की है तो आप बोलोगे बड़े बाल, ठीक है। बड़े बाल के बाद में फिर आप क्या बोलोगे, सॉफ्ट स्पोकन होगी वो, ठीक है, सॉफ्ट स्पोकन होगी। आप उसको उसकी ड्रेस जो देखोगे तो उसको अलग ड्रेस में इमेजिन करोगे, वो कुर्ती हो सकती है, साड़ी हो सकती है, सूट हो सकता है, इस तरह से इमेजिन करोगे, ठीक है। अब ये बताओ क्या लड़की छोटे बाल नहीं रख सकती है? रख सकती है बिल्कुल, ठीक है। ये तो हमने क्या करा, जेंडर के हिसाब से लड़की के लिए एक अलग पैरामीटर बना दिया, लड़कों के लिए एक अलग पैरामीटर बना दिया, ठीक है। और फिर हम क्या, जैसे अब लड़की क्या शर्ट पैंट नहीं पहन सकती, पहन सकती है, लेकिन हमने उनके लिए एक अलग यूनिफॉर्म बना दी। तो यहां पे क्या हो रहा है कि social construct which determine the different role. तो अगर सोशल कंस्ट्रक्ट के हिसाब से जैसे जेंडर क्या बनाए, मेल और फीमेल बनाए, तो मेल जो होंगे तो उनका पूरा सोशल रोल अलग होगा। मेल जो होंगे तो क्या करेंगे, मेल बिंदास लगेंगे, मतलब सोसाइटी में फ्रीली जा रहे हैं आ रहे हैं कभी भी। अब फीमेल जो जेंडर रहेगा तो हम क्या बोलेंगे, रात हो गई, रात में बाहर मत जाओ, लड़कियों के लिए बाहर जाना सही नहीं रहता है, ठीक है। तो उस तरह से ये हमारा सोशल कंस्ट्रक्ट हो रहा है, ठीक है। उनके रोल का हम क्या कर रहे हैं, सोशल कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं। बायोलॉजिकल कंस्ट्रक्शन तो है ही है, लेकिन हम सोशली बना रहे हैं कि मेल ऐसे हैं फीमेल ऐसी है, ठीक है। क्या हो रहा है, जैसे बच्चा पैदा हुआ है तो अब आपको क्या है, आपको पता है कि बच्चा पैदा हुआ लड़का है तो आप बंदूक लेके जाओगे, ट्रक लेके जाओगे, बेटा डंपर चला, ठीक है। लड़की पैदा हुई तो आप पिंक कलर का डॉल लेके जाओगे। पिंक कलर जो है तो पिंक कलर आप किससे जोड़ दोगे, लड़के से लड़की से जोड़ दोगे कि pink colour is for girls. लड़का जो है तो आप क्या बोलोगे कि लड़के रोते हैं क्या, ठीक है, क्यों लड़के क्यों नहीं रो सकते बताओ, रो सकते हैं ना। और उस तरह से क्या हो रहा है कि हम पूरा का पूरा एक इमेज बना दे रहे हैं कि अगर लड़की है तो लड़की ऐसी रहेगी, लड़का है तो लड़का ऐसा रहेगा। तो जेंडर क्या होता है, एक तरह से सोसाइटल कंस्ट्रक्ट होता है। उसका एक बहुत अच्छा एग्जांपल ये है, जैसे सेक्स के हिसाब से देखा जाए तो women can become pregnant and bear children, ठीक है। तो महिलाएं ही प्रेग्नेंट बनेंगी, मेल थोड़ी ना प्रेग्नेंट बनेंगे, ठीक है। तो बच्चा, बच्चे को आ, कह सकते हैं आ, बच्चा जो है ना तो वो किसकी वोम में जाता है, एक मदर के, एक कह सकते हैं एक फीमेल के, ठीक है। तो women can become pregnant and bear children, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि वो जो बच्चा होगा उसकी जिम्मेदारी भी विमेन ही ले। देखो Feminism आइडियोलॉजी के कंसेप्ट से सोचना बहुत अच्छा एग्जांपल ये है। सेक्स की लिमिटेशन है कि बच्चा बियर कौन करेगा, विमेन ही करेगी, ये लिमिटेशन है बाय नेचर। तो सेक्स के हिसाब से क्या है कि जो फीमेल सेक्स होगा वही बच्चा बियर कर सकता है, मेल नहीं करेगा, ठीक है। लेकिन इस, ये इसका मतलब ऐसा कोई लिखा हुआ थोड़ी ना है कहीं पे, या फिर वो बच्चा निकलते से बाहर बोलता है कि मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी बस फीमेल ही रखेगी, मेरी मम्मी ही रखेगी, ठीक है। वो बच्चा पैदा करने की कैपेबिलिटी फीमेल सेक्स में हो सकती है, वो सेक्स बायोलॉजिकल लिमिटेशन है। लेकिन जेंडर में हमने क्या कंस्ट्रक्ट कर दिया, ठीक है, जेंडर में हमने कंस्ट्रक्ट कर दिया कि बच्चा जब पैदा होगा तो उसकी परवरिश भी फीमेल ही करेगी, ये हमने बाय जेंडर बनाया है। आया ना समझ में, ये सोसाइटी ने कंस्ट्रक्ट किया। अब ऐसा भी हो सकता है कि बच्चा जो पैदा हुआ तो उसका ध्यान पिताजी रख लें, मेल भी रख सकता है, लेकिन नहीं, हमने सोसाइटल कंस्ट्रक्ट क्या बना दिया कि फीमेल ही ध्यान रखेंगी। अब कुछ बुद्धिजीवी इसमें आर्ग्यूमेंट देंगे कि बच्चा जो रहता है तो वो माँ ही बच्चे को फीड करवा सकती है, वो सारी चीजें, तो वो सेकेंडरी चीज है। चलो फीड करवा दिया, बच्चे ने दूध छोड़ दिया है, दूध पीना छोड़ दिया, लेकिन उसके बाद भी ध्यान कौन रखता है, माँ ही रखती है ना।
तो उस सेंस में क्या है कि Feminism जो आर्ग्यूमेंट देते हैं, जो फेमिनिस्ट जो आर्ग्यूमेंट देते हैं वो इस बेसिस पे ही देते हैं। तो यहाँ पे वही एग्जांपल बताया कि कैसे सेक्स और जेंडर कंस्ट्रक्ट होता है। तो सेक्स तो बायोलॉजिकल है, चलो समझ में आया। जेंडर में हम क्या बोल देते हैं कि this does not require that only women should look after the children, responsibility तो मेल भी ले सकते हैं, बराबर बांट लो, चलो हम मेल को क्यों दे पूरी, ठीक है, वो तो फिर वही बात हो जाएगी, इधर पेट्रियार्की इधर तो मैट्रियार्की कर रहे हो, मेल को क्यों दे, इक्वल रिस्पॉन्सिबिलिटी होना चाहिए, ठीक है। तो जब आपके बच्चे होंगे कल को तो क्या करना है, इक्वल रिस्पॉन्सिबिलिटी समझना, ठीक है। इस आर्ग्यूमेंट में ये अपने आप में फॉलिसी का शिकार है ये आर्ग्यूमेंट, मतलब अपने आप में गलत है ये आर्ग्यूमेंट, ठीक है। तो बच्चों का ध्यान तो दोनों रख सकते हैं, ठीक है, फेमिनिस्ट ना होते हुए भी आपको समझना चाहिए इस चीज को। क्लियर हुआ? तो feminist questions this way of thinking by making a distinction between sex and gender. तो इस तरह की जो सोच है ना, उसको फेमिनिस्ट क्या करते हैं, क्वेश्चन करते हैं by making distinction between sex and gender. I hope you got the concept कि सेक्स और जेंडर में क्या डिफरेंस है। समझ में आया ना? ये टेंथ क्लास में भी पढ़ा था, फिर बता रहा हूं एक बार अच्छे से, आप जीवन भर के लिए ध्यान रखना हो। क्लियर हुआ ये? तो ये पूरी कहानी रही है। तो much of the inequality between men and women is produced by society and not by nature. तो यहां पे आपको समझ में आना चाहिए कि जेंडर का जब कंस्ट्रक्ट करते हैं सोसाइटी तो बहुत सारे डिफरेंसेस तो सोसाइटी बनाती है, नेचर के द्वारा तो चलो मान लो सेक्सुअल ऑर्गन में ही डिफरेंस था, लेकिन सोसाइटी जो है और मल्टीपल जो डिफरेंसेस जो इनइक्वालिटीज देखने को मिलती है वो सोसाइटी बनाती है, तो उन्हें खत्म भी सोसाइटी ही कर सकती है। क्लियर हुआ? चलो अब देखो यहाँ पे क्या है, तो पेट्रियार्की और सारा ये इनइक्वालिटीज आती क्यों है, मैंने बताया आपको पेट्रियार्की के कारण, पुरुष प्रधान समाज है जहां पे मेल को डोमिनेशन मिलती है, ठीक है। तो पेट्रियार्की जो होती है, patriarchy produces a division of labour, ठीक है। अब एक और समस्या है जिसे जो फेमिनिस्ट होते हैं वो चैलेंज करते हैं, वो क्या है, वो ये है कि पेट्रियार्की हमेशा डिवीजन ऑफ लेबर प्रोड्यूस करती है। डिवीजन ऑफ लेबर कैसा, मतलब वो विमेन को क्या काम दे देती है, विमेन को काम ये देती है, एक पेट्रियार्कल सोसाइटी जो रहती है, एक पुरुष प्रधान समाज जो रहता है, तो उसमें यह माना जाता है कि विमेन रिस्पॉन्सिबल है प्राइवेट और डोमेस्टिक मैटर्स के लिए, ठीक है। प्राइवेट और डोमेस्टिक मैटर्स के लिए मतलब क्या है कि घर के कामकाज संभालना, बच्चों का ध्यान रखना, खाना बनाना, ये सब काम विमेन का होना चाहिए, ठीक। और मेन का काम क्या होना चाहिए, man should be responsible for public domain. तो ये डिवीजन हो गया लेबर का कि विमेन का काम घर के अंदर, मेन का काम घर के बाहर, पब्लिक डोमेन का काम मेन का होगा। अब इसको उल्टा करके देखो जरा, करके देखो दो मिनट के लिए, क्या पॉसिबल नहीं है? विमेन बाहर के काम संभाल सकती है अगर आप उनको बचपन से उस तरह से ढालोगे। अब जैसे आज की जनरेशन आप देखोगे तो आज क्या है, आज कहीं ना कहीं आप देखोगे equality फोरफ्रंट पे आ गई है, लेकिन आज से 20 साल पहले नहीं था। विमेन इनकैपेबल महसूस करती थी अपने आप को, ठीक है, क्यों? क्योंकि बचपन से ही उस तरह से ट्रीट किया जाता था। लेकिन अगर आप किसी फैमिली में बचपन से विमेन को इक्वली ट्रीट किया जा रहा है मेल की तरह, ठीक है, विमेन को कह सकते हैं मेन की तरह ट्रीट किया जा रहा है, मेन की तरह ट्रीट किया जाना इन द सेंस मतलब वो इक्वल अपॉर्चुनिटीज दी जा रही है, तो सिचुएशन कुछ और निकल के आएगी आपके सामने, ठीक है। तो अपोजिट भी कर सकते हैं, लेकिन पेट्रियार्कल सोसाइटी ने क्या कर दिया, डिवीजन कर दिया कि ये प्राइवेट डोमेन, ये पब्लिक डोमेन, ठीक है। तो अब फेमिनिस्ट जो होते हैं तो इसी चीज को क्वेश्चन करते हैं। अब आप सोचोगे कैसे क्वेश्चन करते होंगे फेमिनिस्ट इस डिवीजन ऑफ लेबर को, तो by pointing out that most women are also active in public life. तो फेमिनिस्ट इसी चीज को पॉइंट आउट करते हैं कि ऐसा नहीं है कि विमेन बाहर के काम पब्लिक डोमेन को नहीं संभाल सकती है। बहुत सारी महिलाएं, पॉलिटिक्स देख लो, बिजनेस देख लो, फिल्म इंडस्ट्री देख लो, जो भी आपको बिजनेस देखना हो, जो भी आपको डोमेन देखना हो, पब्लिक डोमेन, हर डोमेन में विमेन है आज, ठीक है। और वो क्या कर रही है, सफिशिएंटली काम कर रही है, और वो अपना सिर्फ वही काम नहीं कर रही, उसके साथ साथ along with this women face double burden, वो डबल बर्डन को भी फेस कर रही है। ये वर्ड जो है ये फेमिनिस्ट ही कॉइन करते हैं। डबल बर्डन का मतलब क्या है कि देखो वुमेन अपना रोल जो है पब्लिक डोमेन में तो बखूबी निभा रही है, साथ ही साथ में वो अपने प्राइवेट डोमेन में भी अपना काम करती है। घर का काम काज, एक टीचर जो होती है, ठीक है, फीमेल टीचर जो होती है, देखो मैं खास करके बता रहा हूं, बच्चे लोग हो आप मस्ती करते हो सारी चीजें, लेकिन टीचर की रिस्पेक्ट आपको करना चाहिए, इसलिए नहीं बोल रहा हूं मैं टीचर हूं, ठीक, क्योंकि वो आपका भविष्य तय कर रहे हैं। और साथ ही साथ में जैसे जो फीमेल टीचर होती है उनके बारे में आपको डबल सोचना चाहिए, वो आपको पढ़ा भी रही है, पढ़ाने के साथ साथ अपने घर का काम भी कर रही है। और ये चीज आप आपकी वर्क लाइफ में भी अप्लाई करना जब आप बड़े हो जाओगे और काम करोगे, आपके साथ जो कलीग्स रहेंगी तो वो फीमेल है ना, वो फीमेल होने के साथ साथ में क्या कर रही है पता है, अपने आपके बराबर काम भी कर रही है और साथ ही साथ अपना घर भी संभाल रही है, उनके ऊपर डबल बर्डन है, ठीक है, वो डबल बर्डन को बखूबी निभा रही है। और ठीक, तो फेमिनिस्ट जो होते हैं इसी चीज को, ये जो डिवीजन है जो अपने आप में क्या हो, बोल सकते हैं गलत है, उस डिवीजन को चैलेंज करते हैं फेमिनिस्ट और बोलते हैं कि विमेन जो है वो एक्टिवली पब्लिक डोमेन में भी उतना ही एक्टिवली काम कर रही है, उतना ही एक्टिवली वो मतलब डबल बर्डन को भी संभाल रही है। तो आप ये नहीं बोल सकते हो कि ये डोमेन जो है तो प्राइवेट डोमेन वुमेन के होगा और पब्लिक डोमेन मैन का होगा एक्सक्लूसिवली। आ गया समझ में? तो then also women are given little and no say in public domain. तो यही सारे क्वेश्चंस उठाते हैं और फेमिनिस्ट बोलते हैं तब भी वुमेन को क्या है कि बहुत कम से क्यों मिलता है पब्लिक डोमेन में, वो तो बखूबी चीजें कर सकती है, ठीक है। तो फेमिनिस्ट जो होते हैं, फेमिनिस्ट इसी प्रकार का जो डिस्टिंक्शन होता है, तो feminist contend that this public private distinction and all form of gender inequalities can and should be eliminated. तो पूरी जितनी भी, जैसे जेंडर तो पूरा अपने आप में क्या है, सोसाइटल कंस्ट्रक्ट है, तो उसके ऊपर जितनी इनइक्वालिटीज कर रहे हो उन्हें खत्म किया जाना चाहिए। जो जेंडर डिस्टिंक्शन बना देते हो आप in in terms of work, उसे भी खत्म किया जाना चाहिए। और फेमिनिस्ट यही आर्ग्यूमेंट रखते हैं। आशा करता हूं कि आपके अंदर भी एक फेमिनिस्ट जागा होगा छोटा सा, ठीक। मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि आपको फेमिनिस्ट बनना है, लेकिन आप इक्वल राइट्स को, मतलब चश्मे को उतार के जरा देखो रियलिटी क्या है, ठीक है। तो रियलिटी यही है, जो भी चीजें जितने भी पॉइंट बताए, एक भी पॉइंट गलत हो कमेंट सेक्शन में आपका स्वागत है, आप बताना मुझे, ठीक है। तो ये सारी चीजें हमने पढ़ी समझी, आशा करता हूं चीजें आपको समझ में आई है। किसी प्रकार का डाउट है feel free to ask in comment section. Magnet brains पर इसी तरह से क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक, सब टॉपिक, सब कुछ सिस्टमैटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। एक पार्ट कंप्लीट हुआ है chapter का, अब हम लास्ट पार्ट को Next Video में डील करेंगे। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.